नमस्कार दोस्तों, ये पॉकेट है, ये हम बेल्ट बनाएंगे police uniform की। देख लो लुप्पी हमने पिछली वीडियो में बना ली है, अगर नहीं देखी है तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में देख लें। तो बेल्ट काट लेते हैं। तो नोक काटने के बाद हम नोक छोड़ के चार इंची का निशान लगा रहे हैं। फिर लगाएंगे ढाई पौने तीन इंची का, पौने तीन का लगाएंगे। फिर हमारी कमर है चौंतीस है, तो चौंतीस का आधा लगा लेंगे सत्रह, चौंतीस का आधा लगा लेंगे हम सत्रह इंच, और ढाई इंच बैग में लगाएंगे एक्स्ट्रा मार्जिन। अब सत, इसके आधे कर लेंगे हम, ये साढ़े आठ के करीब आएगा, ये साढ़े आठ के करीब आएगा। वैसे करके लगा सकते हैं मिलाकर इंची टेप। हम एक बेल्ट और काट लेते हैं नीचे वाला, नीचे रखेंगे हम मिला के निशान से साढ़े चार छोड़ के, सॉरी चार इंच छोड़कर, ये सेम टू सेम आमने सामने निशान लगा लेंगे इसके। ये हमारा कट चुका है। अब हम छः इंची की पट्टी काटेंगे एक, जो सेल्फ में लगाते हैं हम। छः ही काट सकते हैं, ज़्यादा काट सकते हैं, कम भी काट सकते हैं। हमने छः की काटी है, ये मेरा तरीका है। ये हम इसमें सेल्फ में लगाएंगे। चार इंच हमने मोड़ दिया, चार इंच मोड़ के इस सेल्फ को मोड़ के हमने जो पौने तीन का निशान लगाया था उस पर हम काट देंगे। ये ये हमारा सेल्फ हो जाएगा। इतना हुक लग जाएंगे इसमें हमारे। हम बेल्ट चिपका लेते हैं हम प्रेस पे जाकर। दोस्तों हम प्रेस पे आ गए हैं। ये हमने बेल्ट चिपका चिपका रहे हैं हम। सबसे पहले हम बड़ी बेल्ट चिपका रहे हैं। एक सूत चढ़ा देंगे इस पर, एक सूत से कम थोड़ा, नीचे वाले एक सूत से कम थोड़ा चढ़ा देंगे। तो एक थोड़ी हल्का क्रॉस हो, ज़्यादा क्रॉस नहीं हो। अगर आपने क्रॉस ज़्यादा लिया है तो ज़्यादा क्रॉस कर दें। हम इस हमने क्रॉस कम कराया पेंट में, ladies pent है ये। ये हमने पौने इंच छोड़ काट दिया है इतना, दो निशान से मिला लेंगे हम ताकि हमारा सेल्फ मोटा हो जाए। और ये नीचे वाले उस पर लगा देंगे जो हमने कट कट लगाया था।
ये हमारे चिपक गए हैं। हम इसका एक्स्ट्रा मार्जिन काट देंगे। इसका हमने एक्स्ट्रा मार्जिन काट, नीचे काट दिया है हमने, तो ऊपर से भी काट देते हैं एक्स्ट्रा मार्जिन, जितना दबाव हमारा रहता है आधे इंची के करीब। नीचे के काट देंगे नोके, ये दो कुटके लगा लिए हमने, ताकि ये नीचे को मोड़ेंगे हम। इसकी नोकें मोड़ लेते हैं, नीचे का पूरा मोड़ देंगे आखिर तक। ये हमारा बेल्ट हो चुका है। अब इसका हम सेल्फ मोड़ेंगे। चार इंची का हमने सेल्फ रखा था, चार इंची का हमने निशान लगाया था, इसको मोड़ देंगे हम चार इंची का अंदर के लिए। जी हमारा सेल्फ हो जाएगा। थोड़ा हल्का क्रॉस ही है, अगर ज़्यादा क्रॉस करना है आपने लिया तो ज़्यादा क्रॉस ले लें। ये लेडीज़ पैंट है पुलिस वालों की। दूसरी बेल्ट चिपका लेंगे हम। ये हमने दूसरी बेल्ट चिपका रहे हैं। दोस्तों हमारे चैनल पर पुलिस वालों की जैकेट वीडियो अपलोड की जाती हैं। ये हमने काट दिया है, ये हम मोड़ देंगे एक्स्ट्रा मार्जिन के बाद। ये हमारा बेल्ट चिपक गया है, हमने मोड़ भी दिया है इसे। हम अब हम कन्नी ले लेंगे, इसकी कन्नी काट लेंगे जी बेल्ट के बराबर, छोटी वाली बेल्ट के बराबर। इसमें हम कुटके लगा लेंगे बीच सेंटर में। ये बीच सेंटर में कुटके लगा लिए, हमारा रेडी हो गया है। हम ग्रिप लगा लेंगे, हमने आठ इंची ग्रिप काटा है, ये हमने आठ इंची ग्रिप काटा है, लगा लेंगे निशान। इधर से मोड़ देंगे, उधर से मोड़ देंगे हम दोनों तरफ से।
ये हमने बना लिया है, हम दूसरा इसी तरह बना लेंगे। ये हमारा हो चुका है, दूसरा हमने कर लिया है ये रेडी। अब हम पॉकेट बनाएंगे। ladies pent है, इसमें हमने लिया है सात इंच लंबा लिया है हमने ये, और साढ़े पाँच लिया है चौड़ाई में। हम इसमें निशान लगा लेंगे। सवा तीन इंच छोड़ दिया हमने ये, बीच सेंटर में कुट के लगा लेंगे इसके। हम निशान से मिलाकर बराबर से ही सिलाई लगाएंगे। जितनी सिलाई लगाएं इतनी ग्रिप हमारे अंदर तक आई है। ग्रिप से ग्रिप में टाँका नहीं आना चाहिए। ये हमने काट दिया है, जैसे भी काट देंगे इसे हम पलट लेंगे। अब लब की सिलाई लगाएंगे पहले, अब अंदर तक सिलाई ले जाएंगे। अब जो निशान हमने लगा रहे हैं इससे छोड़कर सिलाई लगाएं ताकि हमारा सही बैठे। पॉकेट की लंबाई हम आप अपने अनुसार रखें, जितनी रखनी है आपको। सिलाई लगा लेंगे लपकी हम ऊपर से। धागा टूट गया हमारा, धागा डाल लिया हमने, लपकी सिलाई लगा दें हम। ये भी लग गई हमारी। दोस्तों ये हो गई हमारी। पिछली वीडियो में हमने हमने आपको लुप्पी बनाई थी इसकी पुलिस वालों की, अगर नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में देख लें। तो हमने सवा चार इंची की लंबाई रखी है, निशान लगाया है हमने। ये निशान जो लगाया है ऊपर से मिलाकर लगाया है, और जो हमने निशान जो लगाया था आधे हाफ का, चौथाई भाग का, उससे ऊपर से मिलाकर सवा चार इंची तैयार लुप्पी रखे रख रहा हूँ मैं इसमें। लुप्पी की वीडियो आपने नहीं देखी हूँ तो देख लेना, चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको तो मिल जाएंगी। दूसरी बेल्ट लगा लेते हैं इस पर।
निशान से मिलाकर लगा रहा हूँ, सवा चार तैयार रहे बीच सेंटर में, ताकि हमारा बीच के पुट्ठे पर आए ये लुप्पी। इसे काट लेंगे हमने, जो सब पौने तीन का निशान लगाया था उसके बराबर से इतने लब की सिलाई लगा लेंगे इसके ऊपर से हम। जल्दी लगा लेते हैं। हमने लब की सिलाई लगा ली है, हम अपना लेबल लगा लेंगे इस। आप अपना लेबल लगाएं जो भी आप लगाना चाहें। अगली वीडियो में हम आपको हम आपको कुछ और बताएंगे। हुक लगा लेते हैं हम। ये हमने पहला हुक लगा लिया है, दूसरा हुक लगाएंगे हम। इसे मोड़ देंगे अब हम सिलाई से, ताकि ये हमारा बेल्ट गुम रहता है। ये हम मोड़ देंगे नीचे वाले ये इसे मिलाकर हम अब इसे हम मोड़ दिया हमने, पलट लेंगे इसे हम। ये हमारा बेल्ट रेडी हो जाएगा। अगली वीडियो में पुट्ठी जोड़कर बेल्ट चढ़ाना सिखाएंगे। अगर आपने इसने वीडियो पॉकेट की वीडियो सामने की वीडियो नहीं देखी हो तो हमारे चैनल में ज़रूर देखना, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी वीडियो। ये हमारी बेल्ट रेडी, रेडी हो चुकी है। अगली वीडियो में हम आपको बेल्ट चढ़ा के दिखाएंगे। Thank you दोस्तों, बाय।